हे एवरीवन, तो आज मैं एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ आप सबसे, जो कि आप tiffin में दे सकते हो, लंच में दे सकते हो और ब्रेकफास्ट, evening snacks, इन सब के लिए ट्राई कर सकते हो। तो बहुत ही इजी रेसिपी है। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ सूजी एक कप, दही आधा कप, नमक इसके साथ ही स्वाद अनुसार, और आप चाहो तो वेजिटेबल ऐड कर सकते हो और नहीं भी चाहो तो ऐसे भी बना सकते हो, वैसे भी ये बहुत अच्छा लगता है। इसमें मैंने पानी लगभग डेढ़ कप डाला है, उतना काफ़ी था। डेढ़ कप में थोड़ा सा बच भी गया था। साथ ही मैं इसमें शिमला मिर्च, धनिया पत्ती, प्याज, थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और सॉफ्ट बनेगा। इसे मुझे बनाना था शाम में evening snacks के लिए, तो मैं इसे सुबह ही भिगा के रख दी थी। अब शाम हो गई है तो इसमें मैं थोड़ा सा सोडा ऐड कर रही हूँ, बेकिंग सोडा, आप देख सकते हो। और ये वन फोर्थ टीस्पून है, एक चौथाई चम्मच। अब इसमें थोड़ा सा ऊपर से पानी डाल के इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो। और ये है अप्पे का मोल्ड, इसमें मैंने ऑयल थोड़ा सा डाल दिया है और उसके बाद थोड़ा सा मैं इसमें सरसों डाल दूँगी, राई सब में। इसके बाद ही मैं इसमें अप्पे का बैटर डाल दूँगी और पूरा नहीं भरना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा ही इसमें डालूँगी, आप देख सकते हो, क्योंकि इसके ऊपर मुझे चीज़ भी डालनी है और फिर से इसका बैटर डालना है। अब मैंने थोड़ी थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ इसमें डाल दी है और ऊपर से फिर से मैं थोड़ा थोड़ा सा इसमें अप्पे का बैटर डाल दूँगी। तो इससे क्या होगा, बीच में जो चीज़ है ना उसे बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। ये होने के बाद ना इसे रख देंगे कवर करके और लगभग इसे ना आप दस से पंद्रह मिनट रहने ही दो, बीच में बिल्कुल भी मत खोलो। कई बार हम जल्दबाजी करते हैं ना और इसका कवर ठीक से नहीं लगे रहने देते ना, तो ये ठीक से पकता नहीं है और पलटता नहीं है। तो इसे लगभग दस मिनट तो आप बहुत ईज़िली ये ना पलट जाता है, आप देख ही सकते हो। अब दूसरी साइड से ना इसे ज़्यादा सिकने की ज़रूरत नहीं है, लगभग पाँच मिनट आप रहने देंगे तो काफ़ी है और बन के तैयार है ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी अप्पे। और बीच में जो इसके चीज़ हमने डाली है ना, उससे ये बहुत ही टेस्टी बन जाता है और बच्चे ना शौक से खाने लगते हैं। तो अभी मैं आपको बीच से दिखाऊंगी इसे कट करके। ये बहुत ही टेस्टी बने थे, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर पे। रेसिपी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. मिलूंगी बहुत जल्द नेक्स्ट व्लॉग में। खुदा हाफिज़।